पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि Allauddin khilji ने सुल्तान Jalaluddin से चंदेरी पर अभियान करने की अनुमति मांगी और वह एलिचपुर को जीतने के बाद देवगिरी के समृद्ध राज्य की तरफ बढ़ गया। वहां से उसने अपार संपत्ति प्राप्त की। कहा जाता है कि जब अलाउद्दीन सुल्तान को बताए बिना देवगिरी का अभियान कर रहा था, उस समय सुल्तान Jalaluddin ग्वालियर में था। उसे अलाउद्दीन के इस गुप्त अभियान की सूचना मिल गई। इस पर सुल्तान के अमीरों ने सुल्तान को सलाह दी कि वह अलाउद्दीन का मार्ग रोककर उससे लूट का माल छीन ले, किंतु सुल्तान ने ऐसा करने से मना कर दिया और दिल्ली चला गया। सुल्तान Jalaluddin khilji को आशा थी कि पहले की भांति इस बार भी अलाउद्दीन लूट की संपूर्ण संपत्ति लेकर सुल्तान की सेवा में उपस्थित होगा और उसे समर्पित कर देगा। परंतु इस बार अलाउद्दीन ने मालवा से कुछ दूरी तक दिल्ली की ओर चलने के बाद अचानक ही अपना मार्ग बदला और वह दिल्ली जाने की बजाय अपनी जागीर कड़ा मानिकपुर की ओर मुड़ गया। कुछ ही दिनों बाद गंगा जी को पार करके वह कड़ा पहुंच गया। जब सुल्तान Jalaluddin को यह सूचना मिली कि अलाउद्दीन दिल्ली आने की बजाय कड़ा मानिकपुर जा रहा है, तो सुल्तान ने अपने अमीरों की एक सभा बुलाई और उनसे इस विषय पर परामर्श मांगा। सुल्तान के शुभचिंतक अमीरों ने सुल्तान को समझाया कि अलाउद्दीन बड़ा ही महत्वाकांक्षी व्यक्ति है, उसकी दृष्टि तख्त पर लगी है, अतः उसके प्रति सुल्तान द्वारा कठोर नीति का अनुसरण किए जाने की आवश्यकता है। सुल्तान को चाहिए कि तुरंत एक विशाल सेना लेकर अलाउद्दीन के विरुद्ध अभियान करे तथा उसकी सारी संपत्ति छीन ले। सुल्तान के चाटुकार अमीरों ने इस सलाह के विपरीत सलाह दी तथा सुल्तान को समझाया कि यदि उसने ऐसा किया तो अलाउद्दीन तथा उसके साथी आतंकित होकर इधर उधर भाग जाएंगे, जिससे सारा खजाना तितर बितर हो जाएगा। अतः सुल्तान को चाहिए कि वह अलाउद्दीन को बहला फुसला कर दिल्ली बुलाने का प्रयास करे।
सुल्तान Jalaluddin को इन चाटुकारों की सलाह पसंद आई और उसने इसी सलाह को व्यवहार में लाने का निश्चय किया। Allauddin khilji भी अपने चाचा एवं ससुर सुल्तान Jalaluddin की दुर्बलताओं से भली भांति परिचित था। इसलिए उसने खूनी शतरंज की ऐसी बिसात बिछाई तथा सुल्तान को ठीक वैसे ही घेर कर मारने का निश्चय किया जैसे कि शतरंज के बादशाह को चकमा देकर मारा जाता है। Allauddin khilji ने सुल्तान के पास एक पत्र भेजा जिसमें उसने अपने अपराध को स्वीकार किया और सुल्तान से प्रार्थना की कि यदि उसे अभयदान मिल जाएगा तो वह लूट की संपत्ति के साथ सुल्तान की सेवा में उपस्थित होगा और उसे समर्पित कर देगा। आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव ने लिखा है कि Allauddin khilji ने सुल्तान के पास अपने भाई Ulug khan को भेजा। उसकी मीठी मीठी बातों से सुल्तान का Allauddin khilji में विश्वास बढ़ गया। Ulug khan ने सुल्तान को विश्वास दिलाया कि अलाउद्दीन देवगिरी से जो अपार धनराशि लाया है, उसे आपको समर्पित करना चाहता है। किंतु दिल्ली आने और आपके सम्मुख उपस्थित होने का उसे साहस नहीं होता, क्योंकि उसने आपसे देवगिरी पर आक्रमण करने की आज्ञा नहीं ली थी। सुल्तान अपने भतीजे के प्रति प्रेम और उदारता के वशीभूत था। उसने अलाउद्दीन के पास क्षमादान भेज दिया। अलाउद्दीन ने सुल्तान के सूचना वाहकों को वापस दिल्ली नहीं लौटने दिया। इस पर भी सुल्तान की आंखें नहीं खुलीं। अब अलाउद्दीन ने अपने भाई असलम बेग के पास एक पत्र भेजा, जिसमें उसने लिखा कि वह इतना आतंकित हो गया है कि दरबार में जाकर सुल्तान के समक्ष उपस्थित होने का साहस नहीं कर रहा है। उसका हृदय क्षोभ से इतना संतप्त है कि वह आत्महत्या करने की सोच रहा है। उसकी रक्षा का एकमात्र उपाय यही है कि सुल्तान स्वयं कड़ा आकर उसे क्षमा कर दे। जब असलम बेग ने सुल्तान को यह पत्र दिखाया, तब सुल्तान ने असलम बेग से कहा कि वह तुरंत कड़ा जाकर अलाउद्दीन को अभय दान दे। सुल्तान ने स्वयं भी कड़ा जाने का निश्चय कर लिया। वह एक हज़ार सैनिकों के साथ नावों में बैठकर नदी के माध्यम से कड़ा पहुंचा।
जब अल्लाउद्दीन ने सुना कि सुल्तान सेना लेकर आ रहा है तो उसने लूट की संपत्ति के साथ बंगाल भाग जाने की योजना बनाई। परंतु जब अल्लाउद्दीन को यह ज्ञात हुआ कि सुल्तान केवल एक हज़ार सैनिकों के साथ आ रहा है, तब उसने बंगाल जाने का विचार त्याग दिया। अल्लाउद्दीन ने गंगा नदी को पार किया और दूसरे तट पर अपनी सेना को एकत्रित कर लिया। इसके बाद उसने अपने भाई असलम बेग को सुल्तान के स्वागत करने के लिए भेजा। असलम बेग ने सुल्तान को सरलता से अल्लाउद्दीन के जाल में फंसा लिया। उसके कहने से सुल्तान ने अपने सैनिकों को पीछे छोड़ दिया और केवल थोड़े से अमीरों के साथ अल्लाउद्दीन से मिलने के लिए आगे बढ़ा। इस प्रकार Allauddin khilji तथा उसके भाइयों Ulug khan और असलम बेग ने अपने ताऊ के विरुद्ध मौत का जाल बिछा दिया। सुल्तान केवल थोड़े से अमीरों के साथ अल्लाउद्दीन से मिलने के लिए नाव से उतरकर आगे बढ़ा। सुल्तान अपने पालित भतीजों के स्नेह में अंधा हो गया था। उसने अल्लाउद्दीन को निशंक बनाने के लिए अपने अमीरों के शस्त्र गंगा जी में फेंकवा दिए। Allauddin khilji ने सुल्तान के पैरों में गिरकर उसका स्वागत किया। प्रेम से लबालब सुल्तान ने अपने प्यारे भतीजे और दामाद को धरती से उठाकर गले से लगा लिया। जब सुल्तान Jalaluddin अल्लाउद्दीन को अपने साथ लेकर अपनी नाव की ओर लौट रहा था, तब मोहम्मद सलीम नामक व्यक्ति ने सुल्तान को छुरा मार दिया। सुल्तान घायल होकर नाव की ओर भागा। उसने चिल्लाकर कहा, दुष्ट अल्लाउद्दीन, यह तूने क्या किया? परंतु इख्तियारुद्दीन नामक एक दूसरे सैनिक ने सुल्तान को धरती पर गिराकर उसके सिर को धड़ से अलग कर दिया। इख्तियारुद्दीन ने सुल्तान का कटा हुआ सिर धरती से उठाकर Allauddin khilji को उपहार की तरह भेंट किया। इस प्रकार 19 जुलाई बारह को सुल्तान Jalaluddin खिलजी की जीवन लीला समाप्त हो गई। जिस स्थान पर Jalaluddin का धड़ गिरा था, उसी स्थान पर Allauddin khilji की ताजपोशी की गई तथा उसे सुल्तान घोषित कर दिया गया। अल्लाउद्दीन के आदेश से सुल्तान का कटा हुआ सिर भाले पर टांगा गया और उसे कड़ा, मानिकपुर एवं अवध के सूबों में घुमाया गया।
अगली कड़ी में देखिए, सुल्तानों के खून का प्यासा था दिल्ली का शाही तख्त। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।